Hello friend, welcome to stock research centre. आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं TV18 के BROADCAST के स्टॉक के बारे में। स्टॉक में क्या चल रहा है वो सारी चीज़ें देखेंगे। यहाँ पे क्वार्टर फोर के जो रिजल्ट हैं वो भी यहाँ पे कंपनी की तरफ से अनाउंस किए गए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे नंबर को में भी एक नज़र डालेंगे, नंबर के बाद आएंगे टेक्निकल चार्ट पैटर्न पे। तो टेक्निकल चार्ट पैटर्न पे क्या यहाँ पे इंडिकेशन मिल रहे हैं वो सारी चीज़ें इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। जो लोग हमारे चैनल पे नए बने हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑन कर लें। इससे क्या होगा, आने वाली वीडियो की जो नोटिफिकेशन है आपको प्रॉपर टाइम पे मिलती रहेगी। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे इसका जो मार्केट कैप है वो यहाँ पे 8000 करोड़ का मार्केट कैप ये होल्ड करती है। अड़सठ पॉइंट सेवन का इसने हाई बनाया था और इस साल का जो लो था यहाँ पे 28.7 था। बुक वैल्यू यहाँ पे इसकी जो है वो 99 है और अगर फेस वैल्यू देखा जाए तो फेस वैल्यू यहाँ पे 2 है। Return on capital employed, return on equity यहाँ पे बहुत कम है, माइनस में है एक्चुअली। तो चीजें यहाँ पे देखते हैं कि नंबर्स में कैसे हमको रिफ्लेक्ट दिखाई देते हैं। अगर प्राइस टू अर्निंग रेशियो की बात की जाए तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से बहुत ज़्यादा महंगा है। प्राइस से हिसाब से बात किया जाए तो प्राइस ये जो हाई बना था बहत्तर रुपए का यहाँ पे 2022 के आसपास, उसके बाद यहाँ पे पैंसठ रुपए का हाई बना था। तो अभी प्राइस के हिसाब से उतना ज़्यादा महंगा नहीं हुआ है स्टॉक। बट अगर कंपनी परफॉर्मेंस नहीं दे रही है तो, तो भी हमको क्यों निवेश करना है। अगर इसकी सेल्स पे नज़र डाली जाए मार्च 2023 से मार्च 2024, तो सेल्स में तो इम्प्रूवमेंट होगा हुआ है, यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है 2330 करोड़ का यहाँ पे सेल्स आया है। लास्ट क्वार्टर यहाँ पे 1676 करोड़ का सेल्स था और लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में यहाँ पे 1406 करोड़ का सेल्स था। तो सेल्स में यहाँ पे इम्प्रूवमेंट आया है, बट ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है वो यहाँ पे माइनस में है। ये एक अच्छी चीज नहीं है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पे माइनस वन सिक्सटी वन है करोड़ के आसपास है। लास्ट क्वार्टर यहाँ पे माइनस वन फोर्टी सिक्स करोड़ के आसपास था और मार्च 2023 में 77 करोड़ प्लस में था। तो अगर यहाँ पे ऐसा चीजें चलता रहा तो मजा नहीं आएगा। अदर इनकम की अगर बात करी जाए तो अदर इनकम यहाँ पे 180 करोड़ के आसपास आया है और इस पे डिप्रिसिएशन भी यहाँ पे है और इंटरेस्ट भी इन्होंने पे किया है 77 करोड़ का। तो यहाँ पे फाइनल जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट आप final sorry profit before tax आ रहा है वो यहाँ पे माइनस में 127 करोड़ आ रहा है। लास्ट क्वार्टर यहाँ पे ये कितना आया था, माइनस फिफ्टी करोड़। और अगर हम बात करें मई 2023 का जो क्वार्टर था उसमें आया था प्लस तैंतीस करोड़। तो कंपनी घाटे में जा रही है कंटिन्यूअसली, यहाँ पे कोई भी इंप्रूवमेंट दिखाई नहीं पड़ रहे हैं।
इस कारण से यहाँ पे इस स्टॉक से दूरी बना के ही रखना चाहिए। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से भी यहाँ पे महँगा है। ईयर वाइज भी रिजल्ट देखेंगे तो ईयर वाइज यहाँ पे कंपनी पहले घाटे में नहीं थी, अभी यहाँ पे कंपनी 167 करोड़ के घाटे में है। तो कोई मतलब नहीं है। बैलेंस शीट ये अगर देखोगे रिजर्व, बैलेंस शीट में रिजर्व बहुत ज़्यादा आ गया है। हो सकता है ये जो रिजर्व है वो यहाँ पे देखना पड़ेगा कहाँ से आया। इन्होंने कुछ अपना एसेट्स बेचा, क्या किया, ये चीज़ यहाँ पे देखना पड़ेगा, तभी यहाँ पे समझ में आएगा कि रिजर्व यहाँ पे इनका इतना ज़्यादा कैसे अचानक से हो गया। क्योंकि 4000 करोड़ का यहाँ पे पहले रिजर्व था मार्च 2023 में, मार्च 2024 में 16000 का रिजर्व कैसे हो गया यहाँ पे, ये चीज़ों को थोड़ा सा फाइंड आउट करना चाहिए, तभी यहाँ पे इन स्टॉक पे हमारा जो व्यू है वो चीज़ बन पाता है। अभी हम यहाँ पे तुरंत तो फाइंड आउट नहीं कर सकते। बोरोइंग भी यहाँ पे इस स्टॉक के पास यहाँ पे बासठ सौ चौसठ करोड़ के आसपास है। अदर लाइबिलिटी यहाँ पे 16,500 हो गया है। कैपिटल वर्क इन प्रोसेस में यहाँ पे 104 करोड़ के आसपास है। फिक्स एसेट्स, फिक्स एसेट्स यहाँ पे 14,845 करोड़ के आसपास है। तो ये चीजें अचानक से इतना ज्यादा कैसे हो गया, ये चीजें यहाँ पे थोड़ा सा डाइजेस्ट अभी नहीं हो रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात करें तो प्रमोटर के पास 60% माल है और बाकी 28% माल पब्लिक के पास है। D I I F I I के पास बहुत ज्यादा नहीं है, 7% और 4% माल है। तो डी ये भी बहुत ज्यादा भरोसा नहीं कर रहे हैं। जिन, जिनके पास 12 टका माल था वो 7 टका पे आ गए हैं, तो यहाँ पे बेच रहे हैं। बड़े प्लेयर क्या कर रहे हैं, बेच रहे हैं। वन ईयर के चार्ट में अगर आप देखोगे, वन ईयर के चार्ट में कंटिन्यूअसली ये ग्रो किया, अट्ठाईस रुपए से अड़सठ रुपए पहुँच गया और अभी यहाँ पे 47। तो मेरे को लग रहा है फिर से ये 28 के लेवल पे आने का प्रयास मतलब आएगा ही, क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी है नहीं और मतलब इनका जो बिजनेस है वो बढ़ रहा है बट प्रॉफिटेबिलिटी आ नहीं रही है। इस कारण से यहाँ पे शेयर प्राइस में मूवमेंट तो अभी होने वाला नहीं है। जिन लोगों को वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पे नए बने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और ये जो वीडियो है ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पज से है, ना कि यहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट पर्पज से। तो कोई भी फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना है तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसर्न करिएगा, उसके बाद ही किसी स्टॉक में यहाँ पे निवेश करिएगा।